Everybody, I'm Akriti Kuthiala and welcome back to my channel. In today's lecture, we'll be discussing how to use Google Sheets on Android phones. आज हम देखेंगे कि superscript कैसे प्रोवाइड की जा सकती है mobile version of Google Sheets में। तो mobile version of Google Sheets में डिफ़ॉल्ट ऑप्शन नहीं दे रखा है superscript करने का, पर हमें ज़रूरत पड़ती है जब हम यूनिट्स यूज़ करते हैं जैसे क्यूबिक मीटर, स्क्वायर मीटर, तो यहाँ पे हमें superscript प्रोवाइड करना होता है स्पेशली साइंस और इंजीनियरिंग फील्ड्स के लिए। तो आप क्या कर सकते हैं, क्योंकि डिफ़ॉल्ट ऑप्शन नहीं दे रखी तो हमें एक ट्रिक यूज़ करना होगा। तो ट्रिक के लिए मैं सिंपली दो कीबोर्ड्स यूज़ करूँगी। एक है स्विफ्ट की कीबोर्ड जो आप डाउनलोड कर सकते हैं गूगल प्ले से, या फिर आप सैमसंग कीबोर्ड यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप जी बोर्ड मतलब गूगल का जो कीबोर्ड है वो यूज़ कर सकते हैं। सब आप यूज़ कर सकते हैं। स्विफ्ट की में हाउएवर कुछ प्रॉब्लम है, स्विफ्ट की सारे जो नंबर्स है उसको superscript नहीं करता है, पर सैमसंग और गूगल बोर्ड जो हैं वो सारे नंबर्स को superscript कर देते हैं। तो let's see one by one कि कैसे हम कर सकते हैं। तो आपको क्यूबिक मीटर प्रोवाइड करना है, आप टेक्स्ट बार में जाइए, आप एम टाइप कीजिए। सो मैंने एम टाइप कर दिया। अब मुझे यहाँ पे टू द पावर थ्री लेके जाना है, तो मैं इसके वन टू थ्री वाले कीपैड पे जाऊँगी, जहाँ पे मैं नंबर पैड पे जा रही हूँ। नंबर पैड पे आप थ्री पे लॉन्ग प्रेस कीजिए। आप देख सकते हैं लॉन्ग प्रेस करने पे मेरे पास ऑप्शन आ रही है थ्री बाई फोर, थ्री और थ्री बाई एट की। तो मैं थ्री सिलेक्ट कर दूँगी और आपके पास superscript पहुँच मिल गया है। तो यहाँ पे हमारे पास superscript आ गया है। तो ये मैंने यूज़ किया स्विफ्ट की को इस्तेमाल करके। हाउएवर अगर आप कोई और वैल्यू को superscript करना चाहते हैं, जैसे सपोज़ आप x to the power eight करना चाहते हैं, तो अगर आप स्विफ्ट की कीबोर्ड यूज़ कर रहे हैं तो स्विफ्ट की में ये ऑप्शन नहीं है। अगर आप एट को लॉन्ग प्रेस कर रहे हैं तो आपके पास सिर्फ एट आ रहा है और हम देख सकते हैं कि ये एट superscript में नहीं गया है, ये एट उसी लेवल पे रहा है। तो ये कुछ शॉर्टकमिंग्स है स्विफ्ट की कीबोर्ड की। हाउएवर हम इसे बहुत ईजिली ओवरकम कर सकते हैं। आप यहाँ पे कीपैड के ऑप्शन पे जाइए नीचे और सैमसंग कीबोर्ड सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप गूगल बोर्ड यूज़ कर रहे हैं या गूगल का कीबोर्ड यूज़ कर रहे हैं तो वो भी सिमिलरली वर्क करेगा। हमने यहाँ पे x to the power nine लिखना है, x हमने सिलेक्ट कर दिया और नाइन पे हम लॉन्ग प्रेस करेंगे। जैसे ही लॉन्ग प्रेस किया ब्लू में नाइन हाईलाइट होके आ गया है। आप नाइन पे क्लिक कीजिए और हम देख सकते हैं कि यहाँ पे फाइनली नाइन जो है वो superscript में आ चुका है। तो गूगल बोर्ड और सैमसंग का जो कीबोर्ड है वो सारे नंबर्स को superscript करने की हमें परमिशन दे देता है। स्विफ्ट की हाउएवर सिर्फ थ्री या फोर नंबर्स को superscript करने की पोजिशन की परमिशन देता है। जैसे आप टू को superscript कर सकते हैं, थ्री को superscript कर सकते हैं और फोर को superscript कर सकते हैं यूजिंग स्विफ्ट की। तो स्क्वायर मीटर लिखते हैं।
अभी मेरा सैमसंग का कीबोर्ड ऑन है तो मीटर का मैंने एम टाइप कर दिया और टू को मैंने लॉन्ग प्रेस किया। यहाँ पे मेरे पास m to the power two आ गया है। इसी तरीके से मैं कोई और नंबर जैसे x to the power seven करना चाहूँ तो x क्लिक करके लॉन्ग प्रेस सेवन कर सकती हूँ और आपके पास x to the power seven आ गया। इसमें हमने ये भी देखा कि अगर आप कोई फ्रैक्शन लिखना चाहते हैं, सपोज़ आपने two to the power suppose two और टू के बाद आप लिखना चाहते हैं टू बाई फाइव या टू बाई थ्री, तो आप इस तरीके से ये फ्रैक्शन यूज़ कर सकते हैं। हाउएवर आपके पास बहुत ज़्यादा अवेलेबिलिटी नहीं है, फैसिलिटी नहीं है कि आप इस फ्रैक्शन को अपने हिसाब से चेंज कर सकें। यहाँ पे कुछ डिफ़ॉल्ट फ्रैक्शंस हैं, वही अवेलेबल हो पा रही हैं। So this is how you can write metre cubes, square metre etcetera, जो डिफरेंट यूनिट्स हमें चाहिए होते हैं in engineering subjects in Google Sheets. So I hope this lecture was useful to you. Thank you and stay tuned for more.